संदीप, ये सबसे मेरी नजर में जो सवाल है वो ये, uddhav thackeray को mahavikas aghadi का मुख्यमंत्री प्रोजेक्ट नहीं करना ज्यादा बेहतर मूव होगा आने वाले चुनाव के लिए। इस आंकड़े के मुताबिक जब 28% लोग कह रहे हैं uddhav thackeray को मुख्यमंत्री देना चाह, देखना चाहते हैं, सबसे ऊपर का बार है ये, या नहीं प्रोजेक्ट करना एक स्ट्रैटेजिकल मूव है mahavikas aghadi का? दोनों में से क्या बेहतर, प्रोजेक्ट करना या नहीं करना?
देखिए गरिमा, बड़े अदब के साथ, क्योंकि हरियाणा चुनाव और उसके पहले लोकसभा चुनाव, हाँ। दोनों में सर्वे और एग्जिट पोल दोनों पे सवाल उठे, तो मुझे नहीं लगता कि मैं उस पर सीधे कोई उसको आधार बना के कोई टिप्पणी करूं, लेकिन मैं राजनीतिक टिप्पणी जरूर करूंगा। वो ये कि uddhav thackeray को बनाते तो बेहतर चेहरा थे, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन congress की अपनी मजबूरी है। congress के 14 सांसद आए हैं, congress का कैडर गैल्वनाइज है। यदि congress के कैडर को ये लगता कि वो, अ, यदि uddhav thackeray के नाम पे चुनाव लड़ा जा रहा है तो वो शायद उस तरह से मेहनत नहीं करता कि जब उन्हें लगे कि अपना मुख्यमंत्री बन सकता है। ये संकट एमवीए में ज्यादा नजर आता है, जहां पहले से नजर आ रहा है कि इस बार bjp का नहीं, eknath shinde दोबारा मुख्यमंत्री बन सकते हैं। bjp के बारे में अमित शाह जी ने कह दिया कि 29 में बनेगा महायुति, तो, तो जाहिर तौर पे महायुति में ये संकट ज्यादा नजर आ रहा है।
महायुति, महायुति में हाँ, हाँ।
तो ऐसे में bjp का कार्यकर्ता कितनी मेहनत करेगा eknath shinde को CM बनाने के लिए, इस पर सवाल उठ सकता है। तो मुझे लगा कि स्ट्रेटेजिकली यह बेहतर फैसला है कि एमवीए का कि किसी तरह का कोई चेहरा सामने न रखा जाए, लीडरशिप सामने रहे। दूसरी बात, uddhav thackeray इस बार उतने एक्टिव नहीं है, उसके कई कारण हैं, खासतौर पे हेल्थ का कारण है, जैसे वो लोकसभा में थे, इसलिए भी एक चेहरा रखकर जो लोकसभा में किया गया, अब वो विधानसभा में बार-बार आप वैसा चेहरा नहीं रख सकते। स्ट्रेटजी तय करने का अधिकार पार्टियों को है, उन्होंने वही किया। लेकिन एक दो बातें आपको बताना चाहूंगा कि मराठा आरक्षण को लेकर तमाम तरह के सिर्फ कयास हैं। sharad pawar के साथ एक मराठाओं की सहानुभूति है। uddhav thackeray मराठा नहीं है, वो सीकेपी यानी वैश्य, यानी कायस्थ समुदाय से आते हैं, और मराठा कभी भी बहुत बड़ा वोट बैंक uddhav thackeray या शिवसेना का नहीं था। उनका बड़ा वोट बैंक ओबीसी और आगरी वोट बैंक था जो bjp के साथ मिलकर उनको मिलता था। लेकिन अब एक माइनॉरिटी का बड़ा वोट बैंक पिछले चुनाव के बाद uddhav thackeray के साथ खड़ा हुआ नजर आता है, क्योंकि वो सीधे पीएम मोदी से टक्कर लेते हैं। जब तक वो ये लेते रहेंगे वो माइनॉरिटी वोट उनके साथ खड़ा रहेगा। तो बहुत सारे इक्वेशंस होंगे। हाँ, इतना जरूर है कि हम ये कह सकते हैं कि कुछ लोगों में कुछ लोकप्रिय हैं, उसकी वजह है कि uddhav thackeray का स्वभाव, शालीनता, वो एक उनको एक एज देती है, लेकिन पॉलिटिकली तौर पर उनके नाम पर चुनाव जीत जाए, मुझे ऐसा नहीं लगता।
एज देता है। लेकिन संदीप, जो बात आप ये कह रहे हैं कि ये mahavikas aghadi का एक स्ट्रैटेजिकल पॉलिटिकल मूव है जो फायदा पहुंचाएगा mahavikas aghadi को। समीर, अभी दो दिन पहले जब आपसे maharashtra पर चर्चा हो रही थी, संदीप ने जिक्र किया कि ये eknath shinde को प्रोजेक्ट करना ये महायुति के भीतर के खेल को बिगाड़ रहा है, क्योंकि bjp का काडर जब प्रेजेंट नहीं किया जा रहा है, प्रोजेक्ट नहीं किया जा रहा है devendra fadnavis को, ajit pawar का काडर जब उनको प्रोजेक्ट नहीं किया जा रहा है तो ये महायुति के लिए डैमेजिंग है eknath shinde को प्रोजेक्ट कर देना। समीर?
देखिए, मुझे लग रहा है अगर महायुति की अगर बात करें तो जब eknath shinde आए थे 40 विधायकों को लेकर और भारतीय जनता पार्टी के हाँ। पास 105 एमएलए थे, उसके बाद ठीक है जो सरकार बनानी थी, सरकार बनाने के लिए eknath shinde को एक बड़ा पद दे दिया गया और मुख्यमंत्री बना दिया गया। हाँ। भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता और संघ का स्वयंसेवक जानना चाहता है जमीनी स्तर पर कि अगर हम मेहनत करें तो किसके लिए करें, क्या हम eknath shinde को मुख्यमंत्री बनाने के लिए मेहनत करेंगे? संघ का प्रचारक, स्वयंसेवक, भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता। और देखिए, भारतीय जनता पार्टी पूरे maharashtra की पार्टी, जैसे congress पूरे maharashtra की, वैसे भारतीय जनता पार्टी पूरे maharashtra की पार्टी, और सबसे बड़ा दल तो भारतीय जनता पार्टी बनने वाला है, लगभग तय है। सीटें कम ज्यादा हो सकती है।
अच्छा हाँ ठीक है,
eknath shinde कभी भी इस स्थिति में नहीं रहेंगे कि वो भारतीय जनता पार्टी से ज्यादा सीटें लेकर आए।
ये आप महायुति की बात कर रहे हैं या ओवरऑल छह पार्टियों में भी बात कर रहे हैं ये आपकी?
एक महायुति की बात कर रहा हूं, तब भी उस स्थिति में भी भारतीय जनता पार्टी सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरेगी। इसमें भी तय है, congress भारतीय जनता पार्टी से ज्यादा सीटें नहीं जीतेगी, ये सबको पता है। congress सीटें बढ़ेंगी, लेकिन अब कार्यकर्ता जानना चाहता है कि 105 सीटों पर भी अगर हम मुख्यमंत्री का पद छोड़ देते हैं और 50 विधायकों वाले को हम CM बना देते हैं, तो क्या अगले चुनाव के अंदर भी हम 110 सीटें अगर जीतते हैं तो 50 वाले को फिर मुख्यमंत्री बना देंगे क्या? और अगर बनाएंगे तो कब तक चलने वाला है? तो मुझे लग रहा है कि अगर devendra fadnavis को मुख्यमंत्री का चेहरा अगर बना देते तो maharashtra में इसका ज्यादा बेनिफिट महायुति को होता, क्योंकि संघ का स्वयंसेवक उस हिसाब से देखता है। और devendra fadnavis का 5 साल का ट्रैक रिकॉर्ड जो रहा है 2014 से लेकर 2019 तक, वो बहुत शानदार ट्रैक रिकॉर्ड रहा है। 2019 का चुनाव तो devendra fadnavis के नाम पर ही गठबंधन लड़ा था शिवसेना और भारतीय जनता पार्टी, और उस गठबंधन को बहुमत भी मिला था।
तो आप ये, लेकिन समीर ये भी आप कह रहे हैं साथ साथ कि bjp का काडर उस तौर पर एक्टिवेटेड फॉर्म में नहीं है, क्योंकि eknath shinde को प्रोजेक्ट करना भाई,
देखिए, नहीं, अभी, अभी, अभी डिक्लेयर नहीं किया है CM eknath shinde को। अभी एक उम्मीद बची है भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं को कि अगर हमारे पास बहुत अच्छी सीटें आती है तो हम अपना मुख्यमंत्री बना सकते हैं।
यानी कि devendra fadnavis ने वो जो मंच पर रिपोर्ट कार्ड पेश करते हुए कहा था कि ये हमारे बैठे हुए हैं मुख्यमंत्री के चेहरे, उसको काडर गंभीरता से नहीं ले रहा कि भाई आला कमान तय करेगा।
देवेंद्र फड-, devendra fadnavis ने ये नहीं कहा था कि भविष्य के मुख्यमंत्री होंगे, devendra fadnavis ने कहा था ये मुख्यमंत्री है अभी, अ-, अगला मुख्यमंत्री कौन बनेगा ये चुनाव के बाद जो राजनीतिक समीकरण बनेंगे उसके हिसाब से तय होगा।
हाँ, बैठे हुए हैं हमारा। हम्म।